अपना बाइबल खोलें सभी। आज मैं एक बहुत खास टॉपिक के ऊपर आपसे बात करूंगा। आज बहुत स्पेशल मैसेज परमेश्वर ने मुझे आपके लिए दिया है। इस मैसेज को ध्यान से सुनना है, इस मैसेज को अपने दिल में रखना है, क्योंकि आज इस मैसेज के द्वारा परमेश्वर आपकी कमियों को, आपकी घटियों को दूर करने के लिए जा रहा है। चर्च बोले आमीन। आज जो मैं टॉपिक आपके साथ शेयर करने के लिए जा रहा हूं वो है अन्य भाषा पर, गैर भाषा पर। कितने लोग हैं जिन्होंने गैर भाषा को पाया है, जिनके पास स्पीकिंग ऑफ Tongues का गिफ्ट है? आपको पता है जब तक आप अन्य भाषा नहीं बोलेंगे, आपको गैर भाषा नहीं मिली, तब तक आप शैतान के ऊपर जीत नहीं पा सकते हैं। गैर भाषा एक वो गिफ्ट है, गैर भाषा परमेश्वर की तरफ से वो हथियार आपको दिया गया है जिसके द्वारा आप परमेश्वर से गुप्त बातें करते हैं। हो सकता है आप गाड़ी मांगें, परमेश्वर को कहें परमेश्वर मैंने 2020 में घर बनाना है, 21 में मैंने गाड़ी लेनी है, मैंने अपनी अपनी फैमिली को कनाडा अमेरिका सेटल करना है, प्रभु मैं फाइनेंशियली बढ़ना चाहता हूं, परमेश्वर मैं स्पिरिचुअली ग्रो होना चाहता हूं। आप कुछ ऐसी गुप्त बातें जो किसी को नहीं बतानी चाहिए, आप परमेश्वर से सिर्फ अपनी भाषा में शेयर कर रहे हैं तो शैतान उसको सुनेगा और उसको रोकेगा, स्टॉप करेगा। लेकिन जब आप गैर भाषा में बोलेंगे, शैतान गैर भाषा को नहीं समझता है, क्योंकि वचन कहता है जब आप गैर भाषा बोलते हैं आप गुप्त में परमेश्वर के साथ बात करते हैं। बोलो आमीन। आपको कितना बड़ा ब्लेसिंग चाहिए, जब आप गुप्त में परमेश्वर के साथ शेयर करेंगे तो आपकी ब्लेसिंग शैतान कभी भी रोक नहीं सकता है। मेरे साथ एक वचन पढ़ो, पहला कुरिन्थियों उसका चौदह अध्याय उसके एक वचन से, फर्स्ट कुरिन्थियन चैप्टर 14 वर्स 1 से पढ़ना चाहता हूं। प्रेम का अनुकरण करो और आत्मिक वरदानों की धुन में रहो, विशेष करके यह कि भविष्यवाणी करो, क्योंकि जो अन्य भाषा में बातें करता है वह मनुष्यों से नहीं परंतु परमेश्वर से बातें करता है, इसलिए कि उसकी बातें कोई नहीं समझता, क्योंकि वह भेद की बातें आत्मा में होकर बोलता है। कितने लोगों को समझ आया जो मैंने वचन पढ़ा? वचन में लिखा जो अन्य भाषा में बातें करता है वो मनुष्यों से नहीं, वो परमेश्वर से बातें करता है, इसलिए कि वो आत्मा में होकर बोलता है। अगर आप परमेश्वर के साथ कोई भेद की बात शेयर करना चाहते हो तो आपको अन्य भाषा बोलना होना चाहिए। आपके पास गैर भाषा का गिफ्ट होना बहुत जरूरी है। गैर भाषा क्या है? शाबा लबा रबा शखरा ऐसे करना गैर भाषा नहीं है। गैर भाषा है कि आप आत्मा में होकर बोलें।
जो परमेश्वर का आत्मा आपको बोलने के लिए कहे वो आप बोलें। कुछ लोग गैर भाषा बोलते हैं, वो कॉपी करेंगे। हम्म, वो अगर इशारा बारा कर रहा है तो वो भी वैसे ही कॉपी करना शुरू करेगा। कॉपी नहीं करना है, शरीर को इस चीज के लिए बिल्कुल यूज नहीं करना है। जब आप आत्मा में होंगे, स्पिरिट में होंगे और आत्मा में होकर आप गैर भाषा बोलेंगे तो आपका आत्मिक इंजन स्टार्ट हो जाएगा और आप परमेश्वर के साथ स्पिरिचुअली कनेक्टेड हो जाएंगे और आपका हर सीक्रेट, आपका हर गुप्त भेद परमेश्वर जानना शुरू करेगा और आपकी प्रेयर्स का आंसर आना शुरू हो जाएगा। बोलो आमीन। इसलिए प्रेरित पौलुस, Apostle पॉल कहते हैं, जब तुम अन्य भाषा में प्रार्थना करते हो तो तुम गुप्त में परमेश्वर के साथ भेद की बातें करते हो। आज बहुत सारे ऐसे लोग हैं दुनियादारी में मस्त हैं, दुनिया की बातों में, दुनिया की चीजों में एकदम से नशा चढ़ा हुआ उनको। प्रभु में हैं, मसीह हैं, क्रिश्चियन हैं, लेकिन दुनिया को खुश करने में लगे हुए हैं। उनको ये नहीं पता है कि परमेश्वर हमें क्या सिखा रहा है, हमें कैसे प्रभु में आगे बढ़ना है, किस किस हथियार की हमें जरूरत है। जैसा कि इफिसियों उसके छह अध्याय में Apostle पॉल कहता है कि परमेश्वर के सारे हथियारों को ले लो ताकि तुम शैतान की युक्तियों के सामने खड़े रह सको। तुम उस बुरे समय में जब जब महामारियां, अकाल, भूकंप, जब हालात आपके अगेंस्ट हो गए, उस समय में तुम खड़े स्थिर रह सकोगे जब आत्मा के वरदान तुम्हारे पास होंगे, वो सारे हथियार तुम्हारे पास होंगे। आज अगर आपकी जिंदगी में गढ़ हैं, आप सोच रहे हैं मैं कर्जे से, गरीबी से नहीं निकल पा रहा हूं, मैं लाखों रुपए कमाता हूं लेकिन मेरा कुछ नहीं बनता है, मेरी लाइफ में डले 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 क्यों हो रहा है, तो आज मैं आपको यही इनकरेजमेंट देना चाहता हूं, अन्य भाषा का वरदान आप यीशु मसीह के नाम में मांगें। आप आज से अन्य भाषा का गिफ्ट परमेश्वर से मांगना शुरू करें और जब अन्य भाषा का गिफ्ट, गैर भाषा आपकी लाइफ में आ जाएगी, आप फ्री होना, आजाद होना शुरू हो जाएंगे और आप परमेश्वर के साथ अपने सीक्रेट को शेयर करेंगे। बोलो आमीन। पवित्र शास्त्र बाइबल कहते हैं डैनियल ने परमेश्वर से प्रार्थना की और शैतान ने उसकी प्रार्थना का उत्तर 21 दिन तक रोक रखा है। क्यों? क्योंकि डैनियल जब प्रार्थना करता है, उसकी प्रार्थना में गढ़ों को ढा देने वाले प्रेयर रिक्वेस्ट होते हैं। परमेश्वर का ऐसा सेवक, ऐसा दास डैनियल, जिसके पास ड्रीम, दर्शन, भेदों को भेदों को सोल्यूशन देने वाला वरदान है जिसके पास, आज जब उसकी प्रेयर को शैतान रोक सकता है तो आप कौन हो सकते हैं जिसकी प्रार्थना ना रोकी जाए। शैतान आज भी आपकी प्रेयर्स का आंसर रोकता है। मेरी लाइफ में कुछ ऐसी चीजें थी जो मैंने परमेश्वर से मांगी, मेरी जिंदगी में भी कुछ चीजों का उत्तर बहुत देर बाद आया। फिर मैंने इस, इस सीक्रेट को, इस चीज को समझा कि हाँ, सचमुच में मुझे Tongues में, मुझे गैर भाषा में प्रार्थना की जरूरत है। मैंने अपनी गैर भाषा में प्रार्थना को इंक्रीज किया और आज प्रार्थना करता हूं, अगले दिन ही यीशु मसीह के समर्थी नाम से मुझे उत्तर मिल जाता है।
इसलिए चर्च, कलीसिया, आपको गैर भाषा में बढ़ना बहुत ज्यादा जरूरी है। पवित्र शास्त्र बाइबल कहते हैं जब यीशु मसीह स्वर्ग चले गए और चेले जब यीशु को आकाश में जाते हुए देख रहे थे, बादलों ने जब यीशु को छुपा लिया, तो एक स्वर्गदूत यीशु के चेलों के पास आया और यीशु के चेलों को कहा, ऊपर की तरफ तुम क्या देखते हो? यही यीशु जो उठा लिया गया इसी तरह से फिर वापस आएगा। और जब आप एक अध्याय पढ़ोगे प्रेरितों के काम, वहां पर लिखे हैं कि तुम ऊपर से सामर्थ पाओगे, और दो अध्याय प्रेरितों के काम में लिखे हैं वही सामर्थ चेलों के ऊपर आई। मैं पढ़ना चाहता हूं प्रेरितों के काम उसके दो अध्याय उसके चार वचन में, वहां पर क्या लिखा है? वो सब पवित्र आत्मा से भर गए और जिस प्रकार आत्मा ने उन्हें बोलने की सामर्थ दी वह अन्य अन्य भाषा बोलने लगे। सारे बोलो क्या करने लगे? अन्य अन्य भाषा बोलने लगे। अन्य अन्य भाषा, गैर भाषा, वो भाषा जो स्वर्गीय है, वो भाषा जिसे इंसान नहीं समझ सकता है। आज आप पंजाबी में प्रेयर करते हो, बहुत अच्छी बात है, हिंदी में, इंग्लिश में, दुनिया की किसी भी लैंग्वेज में आप प्रेयर करते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, आप प्रार्थना कर सकते हो। लेकिन जब आप अन्य भाषा यानी गैर भाषा में प्रार्थना करते हो तो आप खुदा के साथ स्पिरिचुअली कनेक्टेड होते हो। बोलो आमीन। कुछ लोग प्रेयर करते हैं, प्रार्थना करते हैं, और लेकिन वो जमीन के ऊपर ही रहते हैं। उनके विचार, उनके सोच, अगर उन्होंने कोई मूवी देख ली वो मूवी उनके दिमाग में घूमती रहेगी। अगर उन्होंने कोई फिल्म देखी, कोई हॉरिबल फिल्म देख ली, कोई ऐसी गोस्ट वाली या कोई ऐसी हॉलीवुड बॉलीवुड की या कोई ऐसी कोई गंदी चीज़ देख ली, वो उनके माइंड में स्किप करती रहेगी, उनके माइंड में वो दोबारा दोबारा उनको टीच टीज करती रहेगी, उनके दिमाग में वही चीज़ें दोबारा दोबारा पिक्चराइज होती रहेगी। कारण क्योंकि वो शरीर में है, वो आत्मा में नहीं है। लेकिन जब आप Tongues बोलोगे, मैं आपको बताना चाहता हूं, जब मैं जब मैं सेवकाई में नया नया सेवकाई में आया, मैं चलता था, सैर करने के लिए जाता, Tongues बोलता रहता है, गाड़ी में Tongues बोलता रहता है, मैं कोई भी काम करता अन्य भाषा में, गैर भाषा में रहता था हर वक्त। आज भी अगर मेरी गवाही को आप देखो, मैं ज्यादा से ज्यादा प्रेयर जो है गैर भाषा में करता हूं। पहला कुरिन्थियों उसके चौदह अध्याय में Apostle पॉल कहते हैं, मैं दस हजार से ज्यादा शब्दों में गैर भाषा में प्रार्थना करता हूं। मतलब वो कह रहे हैं अगर तुम दस हजार से ज्यादा गैर भाषा में प्रार्थना करो और किसी को समझ ना आए तो उसका फायदा नहीं, मतलब तीन शब्दों में ही करो लेकिन समझ आना चाहिए। अगर Apostle पॉल दस हजार वर्ड्स का एग्जाम्पल देता है, it means कि उसने दस हजार वर्ड्स के करीब प्रार्थना की है। और उसके ऊपर वाले वचन में वो कहता है कि मैं ज्यादा से ज्यादा प्रार्थना गैर भाषा में करता हूं, मुझे अच्छा लगता है। बोलो आमीन। बाइबल का इतना बड़ा लेजेंड, बाइबल का इतना बड़ा Apostle जब गैर भाषा में प्रार्थना करता, तो आज के चर्च को सुस्ती, लेजीनेस क्यों है? क्योंकि वो गैर भाषा में प्रार्थना नहीं करते हैं।
जब आप गैर भाषा में, कभी-कभी आप पंजाबी में, हिंदी में, इंग्लिश में प्रेयर करना स्टार्ट करते हो, आप जल्दी जल्दी कनेक्टेड नहीं होते हो। लेकिन व्हेन यू स्टार्ट, जब आप गैर भाषा में स्टार्ट करोगे, आप इमीडिएटली खुदा के साथ कनेक्टेड होना शुरू हो जाओगे, क्योंकि गैर भाषा आपके शरीर से नहीं बल्कि आपके आत्मा से निकलती है, और जो चीज़ आत्मा से निकलती है वो आपको जल्दी कनेक्टेड करती है। और जैसे ही आप Tongues बोलते हो, आप, आपके अंदर इतनी एनर्जी आ जाएगी, इतना आप एनर्जिक हो जाओगे, इतना स्ट्रांग हो जाओगे, आप बोलोगे कि अब मैं, अब मेरे सामने कोई आ भी जाए तो मैं मार दूंगा उसको, अगर शैतान मेरे सामने आ जाए तो मैं उसको फाड़ के रख दूंगा। आपके अंदर इस तरह का जुनून आ जाएगा, क्योंकि होली गोस्ट जब आप गैर भाषा में प्रार्थना करते हो तो काम करना शुरू करता है, आपके अंदर पावर्स इंक्रीज होना शुरू हो जाती हैं और आपके अंदर विश्वास, फेथ एक बहुत बड़े लेवल पर पैदा हो जाता है। बोलो आमीन। इसलिए आज आपको परमेश्वर क्या सिखा रहा है कि आपने गैर भाषा में प्रेयर करनी है। जिन लोगों को गैर भाषा नहीं मिली है, आज से परमेश्वर से गैर भाषा मांगना शुरू करो, क्योंकि गैर भाषा को आप बोलते हैं, परमेश्वर समझता है, या परमेश्वर कोई बात बोलता है तो आप समझते हैं, तीसरा बंदा इसको कभी नहीं समझ सकता है। कुछ लोग गैर भाषा को गलत ट्रांसलेट करते हैं। वो पता क्या कहेंगे? वो कहेंगे शाबाला खरबा या फिर कथा लब, हाँ इसमें कथा शब्द आया, कथा का मतलब होता है कहानी है। आ, ये, कोई ऐसा शब्द आएगा, वो बोलेंगे हाँ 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 ये शब्द तो अफ्रीका का है, ये शब्द तो इंग्लैंड का है, ये तो इंग्लिश का है, ये तो अरबी का है। नहीं, आप उसको नहीं जानते हैं, सिर्फ उसको, उस शब्द को, उस वर्ड को वही व्यक्ति जानता है जिसके पास ट्रांसलेट करने का गिफ्ट है। बोलो आमीन। लेकिन परमेश्वर जानता है कि आपने गैर भाषा में क्या बोला है। ब्रदर shamey hans के पास ये गिफ्ट है, हमारे चर्च में और भी कुछ लोग हैं जिनके पास ये गिफ्ट है। मेरे पास ये वरदान है। अगर कोई मेरे साथ बैठा व्यक्ति Tongues में बोलेगा, गैर भाषा में बोलेगा, तो मुझे उसकी समझ आएगी। मैं एक meeting में चला गया, उस meeting में एक साउथ इंडियन, प्योर केरला का साउथ इंडियन व्यक्ति गैर भाषा में गीत गा रहा था। तो जब वो गीत गा रहा है तो सब लोग साउथ इंडियन थे, तो मैंने सोचा ये साउथ इंडियन ही बोल रहा है, मुझे नहीं पता था गैर भाषा में बोल रहा है, क्योंकि मैं उस वक्त सेवकाई में आया था, कम से कम 2006 की बात बता रहा हूँ। तो मैं जब गया, करनाल की बात है, तो वो, वो गीत, गीत गा रहा है Tongues में, गैर भाषा में, तो मुझे समझ नहीं आ रही थी ये क्या कर रहा है। लेकिन जैसे मैं आंखें बंद करके सुन रहा था तो उस गीत की मुझे समझ आने लगी। पवित्र आत्मा मुझे उसका अर्थ बताने लगा कि यह गीत गा रहा है, जल्दी तैयार हो जो, जल्दी तैयार हो जो, क्योंकि हम स्वर्ग जाने वाले हैं। बोलो हालेलुया। जब आप आत्मा में गैर भाषा को सुनते हो तो आपको पवित्र आत्मा, होली स्पिरिट उसकी ट्रांसलेशन देगा। एक वचन मेरे साथ पढ़ो, रोमियो, रोमियो की पत्री उसका 8 अध्याय उसके 26 वचन में, इसी रीति से आत्मा भी हमारी दुर्बलताओं में सहायता करता है। आत्मा क्या करता है? सारा चर्च बोलो, आत्मा क्या करता है? सहायता करता है। आत्मा आपको मदद करता है। जब आप टूटते हैं, उदास होते हैं, आप बिखरे होते हैं, आप सोचते हैं ओ परमेश्वर मुझसे बात नहीं कर रहा है, तब आत्मा आपसे क्या करता है? बात करता है। क्योंकि हम नहीं जानते कि प्रार्थना किस रीति से करना चाहिए, परंतु आत्मा ही ऐसी आहें भर भर कर जो बयान से बाहर है हमारे लिए विनती करता है। जब आप गैर भाषा में प्रार्थना करते हो तो आप एकदम शरीर से टूटकर स्पिरिट के साथ कनेक्टेड हो जाते हो और आप आत्मा में प्रेयर करना स्टार्ट करते हो। कितने लोग हैं जो आत्मा में प्रेयर करते हैं, जो गैर भाषा में प्रेयर करते हैं? मुझे याद है मैं एक घर में प्रार्थना करने के लिए चला गया, मैंने आंखें बंद करके देखी, उस घर में बहुत बड़ी बड़ी वेदियां बनी हुई थी, बहुत बड़े बड़े शैतान के गढ़ बने हुए थे। परमेश्वर के आत्मा ने मुझे दिखाया उस घर में चमगिद्दड़ें जो हैं, ऐसे चमगिद्दड़ों के स्पिरिट जो हैं, शैतानी स्पिरिट उनके घर की छत पर चिपके हुए थे। मैंने आत्मा में देखा नंगी दुष्ट आत्माएं उनके घर में घूमती है। ऐसे कप, कपड़े, काले ब्लैक कपड़े, चुन्नी जैसे कपड़े पहनकर ईवल स्पिरिट्स, डीमंस उनके घरों में घूमते हैं। और जब मैं प्रार्थना करने की कोशिश करता हूं वो शैतान मुझे डराता है, वो ऐसे आंखें निकालता है मेरी तरफ और मुझे प्रेयर करने से रोकता है। जैसे मैं पंजाबी में, हिंदी में प्रेयर करता हूं, शैतान मेरे बाजुओं को खींचता है, मेरे कपड़े फाड़ने की कोशिश करता है, लेकिन जैसे मैं गैर भाषा में प्रार्थना करता हूं उसको कंपनी छिड़नी शुरू हो जाती है और मेरी लाइफ से दूर होना शुरू हो जाता है। गैर भाषा में इतनी पावर है मेरे प्रियो, इतनी सामर्थ्य है गैर भाषा में। इसलिए आज यहां पर लिखा है कि जब आप स्पिरिट में प्रेयर करते हो, जब आप आत्मा में कनेक्टेड होते हो, तो आप आत्मा में ही प्रेयर करते हो। इसलिए जब आप, सबसे बड़ा सीक्रेट आपको यह जानना होगा कि एक चीज, मेन चीज याद रखो, जब आप गैर भाषा में प्रार्थना करते हो आप परमेश्वर से गुप्त में बातें करते हो। सारा चर्च बोले क्या करते हो? किससे बातें करते हो? कौन सी बातें करते हो? गुप्त की बातें। गुप्त की बातें क्या होती है? जिसको कोई बंदा अंडरस्टैंड नहीं कर सकता है। मान लो आपके सामने कोई ऐसा व्यक्ति आ जाए जिसकी आपको लैंग्वेज नहीं आती है, आपको उसको अंडरस्टैंड नहीं कर पाओगे। लेकिन जब परमेश्वर का आत्मा आपके अंदर होगा, होली स्पिरिट गैर भाषा को ट्रांसलेट करेगा और आपके अंदर एक एक चीज आपको समझ आना शुरू हो जाएगा। प्रेरित पौलुस, Apostle पॉल, जो 24-24 घंटे प्रेयर में रहता था, जो कहता है मैं तीसरे आसमान पर उठा लिया गया, मतलब मेरा शरीर जमीन पर, मेरा स्पिरिट तीसरे आसमान पर उठा लिया गया। सोच कर देखो, परमेश्वर ने उसको गैर भाषा, गैर भाषा कोई ऐसे थोड़ी ना है, कोई मजाक थोड़ी है कि परमेश्वर आपको बता रहा है कि ऐसे ही बता रहा है। उसने अगर आपको बताया है तो उसके पीछे एक बहुत बड़ा रीजन है, एक बहुत बड़ा एक सीक्रेट है। और अगर आप गैर भाषा पा रहे हो या पा चुके हो या पाने वाले हो, तो मैं आपको बता रहा हूं आपकी लाइफ यीशु मसीह के समर्थी नाम से चेंज होने वाली है। इसलिए मेरे प्रियो, वचन में लिखा है कि जब आप गैर भाषा बोलते हो, आप गुप्त में बातें करते हो। मेरे साथ एक वचन पढ़ो, डैनियल की पुस्तक उसके 5 अध्याय में लिखा है कि बेलशस्सर नामक जो राजा था, उस राजा ने अपने कई हजार प्रधानों को बुलाया, अपने मंत्री संतरी, अपने राज्य के सारे याजकों को बुलाकर उसने एक बहुत बड़ा भोज तैयार किया। वचन में लिखा कि बेलशस्सर राजा बहुत सारे हजारों हजारों याजकों को इकट्ठा करता है और अपने दरबार में इकट्ठा करके बड़ा बोझ करता है। दाख मधु, शराब, नाच गाना, बड़ा एंजॉयमेंट वहां पर हो रहा है। रानियां, रखेलियां, जितने राजा के लोग थे उसने सारे इकट्ठे किए। अब वो नाच रहे हैं, अभी वो शराब पी रहे हैं, डांस कर रहे हैं, मनोरंजन कर रहे हैं। चलो ये तो सब कुछ चल रहा है, लेकिन सबसे बड़ा काम 3 वचन में लिखा है कि बेलशस्सर ने नशे में आकर अपने सेवकों से क्या कहा कि जाओ, जो मेरा पिता नबूकदनेस्सर यरूशलेम से जो परमेश्वर के पवित्र भवन के बर्तन थे, पात्र थे, उनको लेकर आया, उनको यहां मेरे पास लेकर आओ। और उसने क्या किया, वो पात्र, वो बर्तन मंगवाकर जो परमेश्वर के भवन से आए थे उनमें शराब पी। और वचन में लिखा है जब उन्होंने उसमें शराब पी, देवताओं की पूजा की, मूर्तियों के सामने माथा टेका, तो क्या हुआ? 5 वचन में लिखा कि उसी घड़ी मनुष्य के हाथ की सी उंगलियां निकलकर दीवार पर, राजमंदिर की दीवार पर कुछ लिखने लगी। और परमेश्वर का हाथ जब उनको दिखाई पड़ा तो राजा डर गया। मेरे प्रियो, परमेश्वर का न्याय देखो उस वक्त कैसा था। परमेश्वर का भयानक रूप उस वक्त लोगों ने देखा। आज परमेश्वर अपना भयानक रूप लोगों को नहीं दिखाता है, क्योंकि यीशु मसीह में अब हम पर अनुग्रह आ चुका है। बोलो आमीन। अब परमेश्वर किसी को मारना नहीं चाहता है, परमेश्वर मौका देता है कि लोग बचें। लेकिन उस वक्त अनुग्रह नहीं था, क्योंकि यीशु मसीह अभी तक नहीं आए थे। और परमेश्वर जब भी कोई गुनाह करता था उसको उसी वक्त सजा मिलती थी, इमीडिएटली इमीडिएटली एक्शन होता था। लेकिन अब खुदा माफ करता है, अनुग्रह के द्वारा हम पर, ग्रेस के द्वारा हम पर माफी यीशु मसीह के नाम में आ चुकी है। ये राजा दाख मधु पी रहा है, शराब पी रहा है, अपनी रखेलियों रानियों के साथ, याजकों के साथ इंजॉयमेंट कर रहा है। और एक सबसे बड़ा मूर्खताई का काम करता है कि इसका पिता नबूकदनेस्सर जो बेबीलोन का बहुत बड़ा राजा था, उसके बर्तन जो यरूशलेम से मंगवाए गए थे उसको लाता है, उसमें शराब पीता है और फिर देवताओं के सामने सर झुकाता है, मूर्तियों की पूजा करता है। और वचन में लिखा परमेश्वर इस चीज से इतना क्रोधित होता है। क्या होता है कि परमेश्वर एक चमत्कार वहां पर करता है, आश्चर्य कर्म, एक हाथ निकलता है और वो क्या देखता है कि उंगलियां, हाथ आ रहा है और वो उंगलियां राजमंदिर की दीवार के ऊपर कुछ लिख रही है।
मान लो आप एक बहुत खुशी के मौके पर हो, डीजे चल रहा है, लोग नाच रहे हैं, बहुत सारे लोगों ने शराब पी हुई है, हैं, सब बच्चे, आपके लोग सब खुश हो रहे हैं, और आप वहाँ पर एक ऐसा भयानक काम देखो, आपको कैसा लगेगा? पूरा का पूरा आपका प्रोग्राम्स जो हैं वो एक बहुत बड़े डिफरेंट एटमॉस्फेयर में चेंज हो जाएगा। और यहाँ पर क्या हुआ, उन्होंने उंगलियां देखी, वो उंगलियां राज मंदिर की दीवार पर कुछ लिख रही हैं, और जैसे ही राजा ने उस उंगलियों को देखा वो भयभीत हो गया, उसकी कमर की हड्डियां हिल गई, उसके पैर थरथराने लगे। एक घमंडी, एक शराबी, एक परमेश्वर की निंदा करने वाला राजा आज चूर चूर हो गया। एक हाथ ही देखा उसने और वो डर गया। अब राजा भयभीत हो गया और राजा अपने जितने भी तंत्र मंत्र, कसदी, पुजारी, याजक, जितने भी लोग थे सबको बुलाता है और बोलता है कि ये जो हाथ लिख रहा है मुझे इसका मतलब बताओ, इसका अर्थ क्या बनता है, इसका फल क्या बनता है, मुझे बताओ। मैं जानना चाहता हूं कि ये हाथ मुझे क्यों दिखाई दिया। किसी के अंदर जुर्रत नहीं हुई, हिम्मत नहीं हुई कि वो लेख जो दीवार के ऊपर लिखा गया था वो बताया जा सके। मेरे प्रियो, रानी राजा के पास आती है और उसको कहती है, हमारे राज्य में एक ऐसा व्यक्ति है जो इस लेख का अर्थ बता सकता है, क्योंकि पवित्र ईश्वरों की आत्मा उसमें रहती है और उसका नाम है दानियल। और दानियल का नाम उसके पिता नबूकदनेस्सर ने पहले बेलशस्सर रखा था। और आज जब दानियल का जिक्र होता है तो वो दानियल को बुलाते हैं। दानियल सामने आता है, राजा के सामने खड़ा हो जाता है और बोलता है, राजा तूने ये क्या गलती कर दी, तू अपने बाप की हिस्ट्री को, तू अपने पिता की पीछे बैकग्राउंड को नहीं जानता है कि उसने कितना बड़ा घमंड किया था। तेरे वाली सेम गलती तेरे पिता ने की थी और परमेश्वर ने उसको जानवरों की तरह बना दिया था और साढ़े तीन साल तक वो जंगल में घास चरता रहा, उस पर ओस पड़ती रही और अंत के समय में उसने परमेश्वर को ग्रहण किया और फिर परमेश्वर ने उसको बहाल किया। क्या तू इस बात को नहीं जानता था कि वो यहोवा परमेश्वर आज भी जिंदा है और आज भी बड़े काम करता है और उससे डरना चाहिए? तूने आज बहुत बड़ी गलती की है, तूने अपने पिता नबूकदनेस्सर की हिस्ट्री को बुला दिया, तूने उस बात को बुला दिया। अब देख परमेश्वर तुझसे निराश हो चुका है। वो कहता है मुझे बता, तेरे अंदर तो ईश्वरों की आत्मा रहती है, तेरे अंदर तो बुद्धि प्रवीणता पाई गई है, ऐश्वर्या तेरे अंदर पाया गया है। अब तू मुझे बता मैं क्या करूं, मुझे इसका फल बता, मुझे इसका अर्थ बता, क्योंकि मेरे मेरे कसदी, पुनरिये, याजक, जादू टोना करने वाले, जो बाल के सामने पूजा करने वाले हैं, वो भी सारे के सारे निकम्मे बन गए। इस लेख को कोई समझ नहीं सकता है। वचन में लिखा है तेईस वचन में वो कहता है, वरन तूने स्वर्ग के प्रभु के विरुद्ध सर उठाकर पात्र मंगवाकर उसमें शराब पी, तूने अपनी रानी रखेलों के साथ मिलकर तूने देवताओं की पूजा की, तूने परमेश्वर को बुला दिया। चौबीस वचन में लिखा, तब यही हाथ जो उसका एक भाग था प्रकट किया गया और यह शब्द लिखे गए। पच्चीस में वो शब्द क्या थे जो लिखे गए? कितने लोगों को समझ आ रही मैं क्या बोल रहा हूं? सबको समझ आ रही है? दानियल के समय में जो राजा बेलशस्सर को हाथ दिखाई दिया, उंगली दिखाई दी, जो राज मंदिर की दीवार पर लिख रही थी, वो वचन जो शब्द लिखे गए वो शब्द क्या थे? पच्चीस वचन में लिखा वो शब्द थे मने मने तकेल उफरसीन। सारा चर्च बोलो क्या थे? मने मने तकेल उफरसीन। ये शब्द राजा बेलशस्सर ने दीवार पर हाथ के द्वारा लिखते हुए देखे। मेरे प्रियो, वहां पर एक भोज किया गया। मानकर देखो एक भोज हो रहा है, राजा के घर में एक बड़ी पार्टी हो रही है। एक लैंग्वेज का बंदा वहां पर नहीं हो सकता है, बहुत लैंग्वेज के लोग वहां पर होंगे। सोचकर देखो, हो सकता है अरबी, फारसी, कसदिये, तरह तरह की लैंग्वेज के लोग वहां पर होंगे। राजा खुद भी तो इतना बुद्धिमान था, वो भी तो ट्रांसलेशन कर सकता था, और भी बहुत सारे बुद्धिमान लोग थे, लेकिन ये भाषा जमीनी भाषा नहीं थी। ये भाषा किसी राजा, किसी देश, किसी कंट्री की भाषा नहीं थी। ये गैर भाषा थी जो परमेश्वर की तरफ से आई, और इस गैर भाषा को कोई नहीं समझ सका, सिर्फ वही समझ सका जिसके पास गैर भाषा को समझने का वरदान था। बोलो आमीन। पवित्र शास्त्र बाइबल कहता है, पच्चीस वचन में लिखा है, वो जो वचन जो परमेश्वर ने अपने हाथ के द्वारा वार्निंग लिखी थी वो क्या थी? मने मने तकेल उफरसीन, जिसका अर्थ है, मने का अर्थ है कि तेरे राज्य को परमेश्वर ने गिरता हुआ देखा, उसका अंत किया गया है। तकेल का मतलब कि तुझे तोला गया लेकिन तू हल्का पाया गया, और उफरसीन का मतलब कि तेरा राज्य मादियों और फारसियों में बांट दिया जाएगा। परमेश्वर गैर भाषा के द्वारा चेतावनी भी देता है। कितने लोगों को समझ आ रही है? परमेश्वर गैर भाषा के द्वारा भेद को प्रकट करता है। दानियल के समय में एक भेद, एक सीक्रेट प्रकट किया गया जो राजा को, कसदियों को, याजकों को, तंत्रियों को, मंत्रियों को, संतरियों को, ज्ञान रखने वाले ज्योतिषियों को, एस्ट्रोलॉजिस्ट को, किसी को भी उस वक्त समझ नहीं आई। देखो कैसी ये लैंग्वेज है, स्वर्गीय भाषा। स्वर्गीय भाषा वही व्यक्ति समझ सकता है जो स्वर्ग से जुड़ा हुआ है। बोलो आमीन। आज जितने लोग मेरी आवाज को सुन रहे हैं, आप अगर स्वर्गीय भाषा को जानना चाहते हैं, आपको स्वर्ग स्वर्ग के साथ कनेक्टेड होना पड़ेगा। आमीन। आप अगर इंग्लिश, हिंदी, पंजाबी जानते हैं, आप उन लोगों के साथ मेल मिलाप रखें, आपने उन किताबों को पढ़ा है। अगर आप स्वर्गीय भाषा को सीखना चाहते हैं, आपको खुदा के साथ कनेक्टेड होना पड़ेगा। उसने कहा मने मने तकेल उफरसीन।
तू तोला गया लेकिन कम निकला, हल्का निकला। तेरे राज्य का अंत कर दिया गया। तेरा राज्य मादियों और कसदियों में, तेरा राज्य जो है वो फरीसियों मादियों में बांट दिया जाएगा। और पवित्र शास्त्र बाइबल कहते हैं उसी वक्त बेलशस्सर राजा दंग रह गया, हैरान रह गया और उसने दानियल का सम्मान किया। दानियल को चोगा पहनाया, उसके गले में कठमाला पहनाई, दानियल को इतनी रिस्पेक्ट दी। और वचन में लिखा, जब आप पढ़ोगे 30 वचन में, उसी रात कसदियों का राजा बेलशस्सर मारा गया और उस उसकी जगह पर मादियों का राजा जो 62 वर्ष का था वो उसकी राजगद्दी पर बैठ गया, जिसका नाम था दारा। मेरे प्रियो, परमेश्वर का न्याय, परमेश्वर की जजमेंट उस वक्त बहुत स्ट्रेट थी। परमेश्वर उस वक्त, God was very strict with people, no compromise. आज भी आप जब सऊदी अरबिया में जाओगे वहां पर रूल्स बड़े स्ट्रिक्ट हैं। अगर कोई व्यक्ति गुनाह करता है, पाप करता है, उसको मारा जाता है उसी वक्त। मोहल्ले में खड़ा करके, चौराहे में खड़ा करके उसको गोली मार दी जाती है, उल्टा लटका दिया जाता है उसको। अगर किसी ने किसी की आंख निकाल दी है, उसकी आंख निकाल दी जाती है। अगर जिस अंग से जिसने पाप किया है उसके वही अंग को काट दिया जाता है, उसको नष्ट किया जाता है, उसको सजा मिलती है। ये सऊदी अरबिया का रूल है। और आज आपको यही समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि परमेश्वर यीशु के आने से पहले कोई माफी नहीं थी। यही रूल से अगर मैं बता, बताना चाहता हूं, अगर यीशु मसीह ना होते तो आज यही सेम रूल इंडिया में, हर दुनिया के कोने में होते, क्योंकि आज ज़्यादातर रूल्स बाइबल के ही दुनिया में फॉलो किए जाते हैं। चाहे लोगों ने आगे जाकर अपने अपने समुदायों में इनको ट्विस्ट करके यूज़ किया है, लेकिन बाइबल के रूल्स ही, यहूदियों के रूल्स ही शुरू से इस्तेमाल किए जा रहे हैं। आज परमेश्वर की ग्रेस आपके ऊपर है। मेरा मेन टॉपिक आपको समझाना यही है कि मने मने तकेल उफरसीन, जो लफ्ज़ वो हाथ लिख रहा था राजमंदिर की दीवार पर, वो अन्य भाषा थी, गैर भाषा थी, जिसको राजा, कसदी, याजक ना समझ सके। सिर्फ दानियल, सिर्फ दानियल जिसके अंदर पवित्र ईश्वरों की आत्मा रहती थी, वही समझ पाया। बोलो आमीन। आमीन ऊंचा तो ब्लेसिंग आपकी है। इसलिए आज आप इस चीज को समझो कि पुराने नियम में भी परमेश्वर गैर भाषा में बात करता था। पुराने नियम में भी गैर भाषा थी, सिर्फ न्यू टेस्टामेंट में नहीं कि परमेश्वर यीशु मसीह ने वादा किया और वो आई। पुराने नियम में भी वही परमेश्वर यीशु था, आत्मा में, स्पिरिट में, बादल और खंबे के रूप में दिखाई देता था। और उसने लोगों को इनकरेज किया आज के समय में कि तुम जब गैर भाषा पाओगे तुम समर्थी बनोगे, तुम अपनी उन्नति करोगे, तुम और ग्रो हो जाओगे। कितने लोग आज ग्रो होना चाहते हैं? अपना हाथ उठाओ और मेरे पीछे बोलो, परमेश्वर मैं ग्रो होना चाहता हूं, मुझे गिफ्ट दीजिए, मैं गैर भाषा बोलूं, मैं गढ़ों को तोड़ दूं। आमीन। मेरे प्रियो, यशायाह भविष्यवक्ता ने इसकी भविष्यवाणी की। मेरे साथ एक वचन आप पढ़ दीजिए, यशायाह उसका 28 अध्याय उसके 11 वचन में, वह इन लोगों से परदेसी होठों और विदेशी भाषा वालों के द्वारा बात करेगा। यशायाह भविष्यवक्ता ने भविष्यवाणी की है। वो क्या कहता है? For by the people of strange lips and with the foreign tongue the Lord will speak to his people. कि परमेश्वर परदेशी होठों से और गैर भाषा से लोगों से बात करेगा। आज जब कोई गैर भाषा बोलता है तो लोग सोचते हैं कि ये क्या कर रहे हैं, हम्म, कौन सी भाषा ये इस्तेमाल कर रहे हैं। लेकिन जब एक आत्मिक व्यक्ति उस गैर भाषा को सुनता है तो वो ट्रांसफॉर्म्ड हो जाता है, उसके विचार, उसकी सोचें बदलना शुरू हो जाती है और परमेश्वर के वचन को समझना, गैर भाषा की वैल्यू को समझना वो स्टार्ट कर देता है। बोलो आमीन। मेरे प्रियो, आज परमेश्वर आपको यही सिखा रहा है कि गैर भाषा से भरना है। गैर भाषा सुनना जरूरी है, लेकिन उससे ज्यादा बोलना जरूरी है। इसलिए आपने आज गैर भाषा बोलनी है, क्योंकि यीशु मसीह मरकुस की इंजील उसके 16 अध्याय उसके 17 वचन में कहते हैं, मैंने तुम्हें विश्वास करने वालों के साथ जो चिन्ह होंगे वो मेरा नाम लेकर दुष्ट आत्माओं को निकालेंगे, रोगियों पर हाथ रखेंगे, रोगी चंगे हो जाएंगे और अन्य अन्य भाषा बोलेंगे। सारा चर्च बोले, क्या कहा? अन्य अन्य भाषा बोलेंगे। यीशु मसीह ने यह बात कही। हाँ, अगर आप कमजोर हैं, बीमार हैं, आत्मा में स्ट्रांग नहीं हैं, आप डाउन हैं, आपके अंदर इनकरेजमेंट नहीं है, लेजी लेजी फील करते हैं, मैं आपको बता रहा हूं गैर भाषा स्टार्ट करो, गैर भाषा में प्रेयर करना शुरू करो। अगर मैं 3 घंटे प्रार्थना करूं तो उसमें से 1.5 घंटा मैं गैर भाषा में प्रार्थना करता हूं। हम्म, अगर मैं 6 घंटे प्रार्थना करूं तो आधा समय मेरा गैर भाषा में होता है। और जब मैं गैर भाषा में प्रार्थना करता हूं तो मेरे लिए आसमान स्वर्ग खुलता है, फरिश्ते दिखना शुरू हो जाते हैं। गैर भाषा में प्रार्थना करने के द्वारा आत्मा में मैं ऐसे ऐसे रेवलेशन देखना शुरू कर देता हूं। परमेश्वर देशों देशों की भविष्यवाणियां मुझे बताता है। हम्म, आने वाला भूकंप, भूचाल, आने वाले कष्ट, गवर्नमेंट्स क्या करने के लिए जा रही है, फ्यूचर में क्या, कोई व्यक्ति कोई भी एक्टिविटी कर रहा है, उस व्यक्ति को देखकर मैं बता दूंगा कि हाँ ये व्यक्ति फ्यूचर में डेंजरस होगा या अच्छा होगा, क्योंकि गैर भाषा बोलने वाला व्यक्ति आत्मा में रहता है, स्पिरिट में रहता है। जब लोगों पर हाथ रखा जाता है फिर लोग चंगे भी होते हैं। बोलो आमीन। आपने कई बार हमारे चर्च में देखा होगा लोगों के ऊपर ले हैंड प्रेयर होती है। जैसे मैं हाथ रखता हूं लोग हिलना शुरू हो जाते हैं, कई लोग गिर जाते हैं, अभिषेक को फेस नहीं कर पाते, वो अनॉइंटिंग को, अनॉइंटिंग को ले नहीं पाते, इतनी हैवी अनॉइंटिंग होती है। गैर भाषा में बड़ी सामर्थ है। आज अगर कोई विश्वासी कमजोर है उसको गैर भाषा की जरूरत है। दुनियावी चीजों से थोड़ा बाहर निकलो विश्वासियों, दुनियावी कामों से बाहर निकलो, दुनिया को खुश करना अब बंद करो, परमेश्वर की तरफ ध्यान दो। अन्य भाषा, गैर भाषा का गिफ्ट परमेश्वर से मांगना शुरू करो। आप खाते हो, पहनते हो, अपने घर में रहते हो, जॉब करते, नौकरी करते, बिजनेस करते हो, आपका कोई भी प्रोफेशन है, परमेश्वर को उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। परमेश्वर को आपके पैसे से, आपकी प्रॉपर्टी से कोई दिक्कत नहीं है। परमेश्वर को एक ही चीज से दिक्कत है कि आपको खुदा ने चुना है, आपने बपतिस्मा लिया है, आप परमेश्वर के लिए बुलाए गए हो, लेकिन आप परमेश्वर के उस मकसद के लिए जिसके लिए बुलाए गए हो उसको पूरा नहीं कर रहे। आप परमेश्वर के वरदानों में नहीं बढ़ रहे हो। आज परमेश्वर से मांगें कि प्रभु मैंने गैर भाषा में बढ़ना है। बोलो आमीन। जिस तरह से पेंतेकुस्त के दिन पवित्र आत्मा उतरा और लोग गैर भाषा बोलने लगे, वहां पर कुछ अलग-अलग देशों के लोग थे, बहुत तरह-तरह के लोग थे। वो कहने लगे अरे ये तो हमारी भाषा बोलता है, ये तो हमारी भाषा बोलता है, ये तो हमारी भाषा बोलता है। परमेश्वर किसी भी तरीके से गैर भाषा के द्वारा बात कर सकता है। अगर वो चाहे तो लोगों को समझा सकता है, अगर वो चाहे तो लोगों को उस, उस, उस लेख की तरह जो दीवार पर लिखा जा रहा था लोगों को भेद भी दे सकता है कि कोई समझ ना सके। बोलो आमीन। इसलिए मेरे प्रियो, आज परमेश्वर से गैर भाषा मांगें। गैर भाषा पाना बहुत ज़रूरी है। मुझे याद है जब मैं छोटा था तो हमारे परिवार में हमेशा हम सुबह शाम एक चटाई बिछाकर पूरा परिवार दुआ करते थे। आज भी करते हैं, लेकिन आज मेरी सिस्टर्स की मैरिज हो गई, वो अपने अपने घर में चली गई। मेरी फैमिलीज मेंबर्स जो हैं वो डिफरेंट डिफरेंट लोकेशंस में हैं, लेकिन फिर भी जब हम इकट्ठे होते हैं हम प्रेयर करते हैं। हम एक जगह पर बैठकर प्रार्थना करते थे, कपड़ा चटाई बिछाकर, और जब हम प्रार्थना करते थे तो घंटा घंटा दो दो घंटे अन्य भाषा बोलते रहते थे, और दुष्ट आत्मा छींकें मारती थी, शैतान डरता था, और दुष्ट आत्मा आंखों में आंखें नहीं मिला सकती थी। अन्य भाषा गैर भाषा में इतनी सामर्थ होती है। बोलो आमीन। इसलिए परमेश्वर चाहता है कि जो आपका पहले परमेश्वर के साथ रिलेशन था आप उसमें चलें। हम्म, आज हमारे चर्च के बहुत सारे बिलीवर्स हैं जिनको गैर भाषा नहीं आती, हम्म, जो सही तरीके से गैर भाषा नहीं बोलते या लगातार गैर भाषा में प्रेयर्स नहीं करते। मैं आपको बता रहा हूं, आपको कोई हाथ नहीं लगा सकता अगर आप गैर भाषा में प्रार्थना करने वाले बंदे होंगे। किसी ने आपको गाली निकाली, किसी ने आपको बुरा बोला, किसी ने आपको थप्पड़ मार दिया, अगर शाम को उसने आपको मारा है या गाली निकाली है, सुबह तक आप रिजल्ट देखोगे, रिजल्ट, अगर आप अन्य भाषा बोलने वाले हो। बोलो आमीन। इसलिए अन्य भाषा, गैर भाषा बोलने वाला व्यक्ति जो है वो परमेश्वर से गुप्त में, भेद में बातें करते हैं। परमेश्वर में सीक्रेट। एक बहन मेरे पास आई, Apostle जी मैं इतने टाइम से प्रेयर कर रही हूं, मेरा ये वाला काम नहीं हो रहा है।
परमेश्वर के आत्मा ने मुझे एकदम से कहा, इसको बोल गैर भाषा में प्रेयर करना शुरू कर। और जैसे ही उसने गैर भाषा में प्रार्थना करना शुरू किया, जो कई महीनों से काम नहीं हुआ, एक हफ्ते में वो बोली मेरे लिए परमेश्वर ने काम कर दिया। बोलो आमीन। गैर भाषा में बहुत समर्थ होती है, बहुत प्रभाव होता है। इसलिए आज जितने मुझे ऑनलाइन सुन रहे हैं, जितने लोग इस वचन को सुन रहे हैं, जितने लोग इस कमरे में बैठे हैं, आज से आपने गैर भाषा बोलनी स्टार्ट करनी है। कितने लोग बोलेंगे गैर भाषा? कितने लोग मांगेंगे? हम्म? कई बार कई लोगों को बोला जाता है गैर भाषा बोलो, वो बोलते हैं हमारे पास तो गैर भाषा है ही नहीं, आप हमें बताओ हमें कैसे बोलना है। तो वो पता क्या कहते हैं, ऐसे जो मुंह से निकलता है निकलने दो, जो मुंह से आता है ना उल्टा सीधा वो निकालो, गैर भाषा वही है। नहीं, गैर भाषा वो नहीं है। गैर भाषा है जब आपके अंदर डिजायर होती है, इच्छा होती है, परमेश्वर का आत्मा ऑटोमेटिकली आपके अंदर आपको कन्विंस करेगा, आपको इनकरेज करेगा और आपके मुंह से आत्मा के द्वारा वो गैर भाषा के वर्ड्स निकलने शुरू हो जाएंगे। बोलो आमीन। इसलिए प्रेरित पौलुस कहता है पहला कुरिन्थियों उसके चौदह अध्याय में कि जब तुम गैर भाषा में प्रार्थना करते हो तो तुम गुप्त में परमेश्वर के साथ भेद की बातों को शेयर करते हो। वचन में लिखा है पतरस प्रभु यीशु मसीह का जो प्रथम चेला था वो जहां पर भी गया वहां पर आत्मा लोगों पर उतरा। हम्म, पतरस की परछाई से लोग चंगे होते थे। पतरस का पहला प्रचार जब किया गया तीन हजार लोगों ने बपतिस्मा पाया। पतरस जहां पर भी गया उसने बड़े बड़े कट्टरपंथी लोगों को बपतिस्मा दे दिया। कारण, रीजन, क्योंकि वो गैर भाषा बोलने वाले पवित्र आत्मा पाए हुए लोग थे। आज चर्च को, कलीसिया को पवित्र आत्मा पाने की जरूरत है। मैं एक वचन पढ़ना चाहता हूं, प्रेरितों के काम उसका उन्नीस अध्याय उसके एक वचन से मैं पढ़ना चाहता हूं। यहां पर प्रेरित पौलुस, परमेश्वर का दास, जिसका मैं बहुत बड़ा फैन हूं, प्रेरित पौलुस, Apostle पॉल, यहां पर अपोलोस कुरिन्थियन में जाता है और वहां पर क्या होता है, जब अपोलोस कुरिन्थियन में था तो पौलुस ऊपर के सारे प्रदेश से होकर इफिसुस में आया और वहां कुछ चेलों को देखकर उनसे कहा, क्या तुमने विश्वास करते समय पवित्र आत्मा पाया है? देखो, इफिसुस में Apostle पॉल पहुंच चुका है। जब वो कुरिन्थियन अपोलोस में था तो वो इफिसुस में पहुंच चुका है और कुछ चेलों से, यहां पर चेलों का जिक्र हुआ है। कितने लोगों ने सुना है? बोलो हालेलुया। जो ऑनलाइन देख रहे हैं, क्या आपने इस लाइन में पढ़ा कि वहां पर चेलों का जिक्र है?
चर्च, आपने पढ़ा कि चेलों का जिक्र है, क्या यहां पर विश्वासियों का जिक्र है? विश्वासियों का जिक्र है? नए लोगों का जिक्र है? बिलीवर्स का जिक्र है? किसका जिक्र है? चेले कौन होते हैं? जैसे यीशु मसीह के बारह चेले थे जो प्रभु के साथ रहे, जिन्होंने सीखा, जो ट्रेंड थे, जिनके अंदर अनॉइंटिंग, ब्लेसिंग, जिनके अंदर मसा है, जिनके अंदर पर्पस, एक मिशन है, सेम उसी तरह के चेले मिले। लेकिन जब प्रेरित पौलुस ने इनसे पूछा कि क्या तुमने कभी पवित्र आत्मा पर विश्वास किया या पवित्र आत्मा पाया, तो उन लोगों ने आंसर क्या दिया? सुनो क्या आंसर दिया। उन्होंने Apostle पॉल से कहा, हमने तो पवित्र आत्मा की चर्चा कभी सुनी नहीं। आज परमेश्वर इन लोगों को प्रेरित पौलुस के द्वारा क्या संदेश दे रहा है, क्या कह रहा है? क्या तुमने कभी पवित्र आत्मा पाया? उन्होंने कहा कि हमने तो कभी चर्चा ही नहीं सुनी। मैं एक चर्च, एक चर्च में चला गया तो वहां पर पास्टर मुझे पता क्या कहने लगा, अ, सर जब आप ना प्रीच करोगे, जहां आप प्रेयर करोगे, आप ना, आप लोगों को जब पवित्र आत्मा, लोग दुष्ट आत्मा मत निकालना वहां पर, लोगों ना जैसे लोग उछले ना, लोग रूह में ना भरें। मैं बड़ा हैरान हुआ, मैंने कहा भाई मैं तो प्रीच ही नहीं यहाँ पे करूंगा, मैं तो जा रहा हूं। सो मेरे कहने का मतलब है कि कुछ ऐसे ही चेले वहां पर थे जो यीशु मसीह को तो मानते हैं, ये यीशु मसीह को तो मानते हैं, यीशु मसीह की सेवा तो करते हैं, लेकिन आज तक उन्होंने पवित्र आत्मा के बारे में सुना नहीं है। बोलो आमीन। अपने हाथों को उठाओ और मेरे पीछे बोलो, परमेश्वर मैं गैर भाषा को सुनूंगा, मैं गैर भाषा को बोलूंगा, मैं गैर भाषा के वरदान को पाऊंगा। मुझे चलना है, आगे बढ़ना है, क्योंकि मैं परमेश्वर तेरे से बात करना चाहता हूं। मुझे परमेश्वर तेरी आवाज सुननी है। आमीन। वचन में लिखा है, उसने उससे कहा क्या तूने विश्वास करते समय पवित्र आत्मा पाया? उन्होंने उससे कहा हमने तो पवित्र आत्मा की कभी चर्चा ही नहीं सुनी। तीन वचन में लिखा, उसने उससे कहा तो फिर तुमने किसका बपतिस्मा लिया? उन्होंने कहा यूहन्ना का बपतिस्मा। पौलुस ने कहा यूहन्ना ने यह कहकर मन फिराव का बपतिस्मा दिया कि मेरे बाद आने वाला है अर्थात यीशु मसीह पर विश्वास करना जरूरी है। आज भी बहुत सारे लोग हैं जो, जो मेन प्लेटफॉर्म पर नहीं है, जो मेन चीज पर बिलीव नहीं करते हैं। मेन चीज क्या है? हमारा मेन फोकस क्या है? जीसस, यीशु मसीह। बोलो आमीन। कोई डॉक्ट्रीन, कोई फिलॉसफी, कोई इमेजिनेशन, कोई कहानी, कोई इमेजिन, कोई इमेजिन, कोई ऐसी चीज हमारे सामने फोकस नहीं होनी चाहिए। कोई हिस्टोरिकल, कोई ऐसी चीज हमारे सामने फोकस नहीं होनी चाहिए। हमारा फोकस जीसस है। बोलो आमीन।
अगर कोई व्यक्ति बोले ये कप नहीं है, ये गिलास है, तो हमें हमें पता है ये कप ही है, इसके कहने से ये गिलास नहीं बनेगा। अगर कोई बोले ये इंग्लैंड की रानी नहीं, ये तो अमेरिका का प्राइम मिनिस्टर है, तो हमें विश्वास है, क्योंकि हमें हम जानते हैं कि इसी तरह से हम जानते हैं कि जीसस कौन है। कितने लोग मेरी बात को समझ रहे हैं? बोलो हालेलुया। इसलिए याद रखो, इन लोगों के अंदर डाउट्स थे, एक डिफरेंट तरह की इनकी सोच थी। जब Apostle पॉल से इनकी मुलाकात हुई तो इनके सारे विजन्स क्लियर हुए। और वचन में लिखा है, पा, पांच वचन, छह वचन में लिखा है, आप छह वचन को पढ़ सकते हैं। फिर पौलुस ने क्या किया कि उन पर हाथ रखे तो पवित्र आत्मा उन पर उतरा। चेलों पर क्या उतरा? सारे बोलो क्या उतरा? क्यों उतरा? क्योंकि परमेश्वर के दास ने इन पर क्या रखे? हाथ रखे। होली स्पिरिट ट्रांसफर भी होता है, ये ट्रांसफरेबल है। जब एक spirit filled person spirit empty person पर हाथ रखेगा तो वो आत्मा जो है ट्रांसफर हो जाएगा, जैसे हीलिंग ट्रांसफर होती है। बोलो आमीन। यहां पर लिखा कि प्रेरित पौलुस ने क्या किया, उन चेलों पर अपने हाथ रखे और वो पवित्र आत्मा से भर गए। और आगे क्या लिखा है, और वे भिन्न भिन्न भाषा बोलने लगे और भविष्यवाणी करने लगे। इनके पास गैर भाषा उसी वक्त आ गई जब परमेश्वर के दास ने इन पर हाथ रखे। आज अगर आपके पास गैर भाषा नहीं है, मैं यीशु मसीह के नाम में यह घोषणा करता हूं कि परमेश्वर आज रात जब आप प्रेयर में बैठते हैं आपको गैर भाषा का वरदान दे। वचन में, बाइबल में लिखा है कि जब तुम अन्य भाषा बोलते हो तो तुम गुप्त में परमेश्वर से बातें करते हो। आज नौजवानों का ध्यान कहाँ है? जो क्रिश्चियन, जो मसीही, जो बपतिस्मा, जो पवित्र आत्मा पा चुके हैं, उनका मन कहाँ है? क्या उनके पास गैर भाषा है? क्या उनके पास पवित्र आत्मा की समर्थ है? हालेलुया। अगर एक व्यक्ति गुनाह में है, अगर एक व्यक्ति पाप में है, तो उसकी सजा उसकी फैमिली को मिलती है। जैसे योना ने पाप किया और जहाज में था और पूरा जहाज डूब रहा था। मैं आपको बता रहा हूं, फिर अगर आप अपने परिवार को, अपने बच्चों को छुड़ाना चाहते हैं तो स्टार्ट करें, दस मिनट से स्टार्ट करें, बीस मिनट से स्टार्ट करें, आधे घंटे से शुरू करें, थोड़े समय से स्टार्ट करें, लेकिन गैर भाषा बोलना स्टार्ट करें। अगर बेबी ब्लेसिंग नहीं है, गैर भाषा में प्रेयर करते रहें। अगर आपके काम बंद है, गैर भाषा में प्रेयर करते रहें। अगर आपकी लाइफ में रुकावटें हैं, गैर भाषा में प्रेयर करते रहें। आपकी जिंदगी में अगर कुछ चीजें आपको दिखाई नहीं दे रही है, परमेश्वर पर विश्वास रखें, पेशेंस रखें, गैर भाषा में प्रेयर करते रहें। बिजनेस डाउन हो गया, पैसे लेने हैं किसी से, कोई भी काम फंसा है, कीप डूइंग प्रेयर, प्रार्थना करते रहें, करते रहें, क्योंकि पवित्र शास्त्र बाइबल गैर भाषा की प्रार्थनाओं के प्रमाणों से, रिजल्ट से भरा पड़ा है। बोलो आमीन।
इसलिए परमेश्वर कह रहा है आज जितने चर्च के बिलीवर्स आत्मा से खाली हैं, you need to fill with the power of the Holy Spirit and the gift of tongues. अन्य भाषा, गैर भाषा पाने की आपको ज़रूरत है। सबसे पहला गैर भाषा जो है वो परमेश्वर के साथ गुप्त बातें करना है। सारा चर्च बोलो, पहला क्या है? गैर भाषा परमेश्वर के साथ गुप्त बातें करना है, भेद की बातें करना है। दूसरा, गैर भाषा गुप्त में परमेश्वर वार्निंग भी देता है, जिस तरह से बेलशस्सर राजा को वार्निंग दी। तीसरा, जब आप अन्य भाषा गैर भाषा बोलते हैं तो आप अपनी लाइफ के गढ़ों को तोड़ते हैं। आप जो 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 डायमेंशंस आपकी लाइफ में शैतान ने ऐसी परतें, ऐसी लेयर्स आपकी लाइफ में बना दी है कि आप, आप अभी आप देखो, अब मैं आपको देख रहा हूं, आप मुझे देख रहे हैं, हमारे बीच में कुछ नहीं है, लेकिन शैतान ने कुछ ऐसी लेयर्स बनाई हुई हैं जो आप देख तो सकते हैं लेकिन आगे नहीं बढ़ सकते हैं। जब आप अन्य भाषा, जब आप गैर भाषा बोलते हैं, वो शैतानी लेयर्स, वो स्पिरिचुअल लेयर्स जो हैं वो टूटना शुरू होती हैं और आपके लिए दरवाजे खुलना स्टार्ट होते हैं। बोलो आमीन। अगर लाइफ में जनरेशन टू जनरेशन कर्सेस चल रहे हैं, बहुत ऐसे लोग मुझे मिलते हैं, Apostle जी हमारी फैमिली में बहुत डेथ्स होती हैं, कर्सेस हैं, श्राप हैं, हमारी प्रॉपर्टियां सेल हो गई, कोई ना कोई सुसाइड कर लेता है, कोई आग लगा के मरता है, कोई फांसी का फंदा लेके मर गया, अलग अलग तरह की ऐसे जनरेशन टू जनरेशन श्राप चल रहे हैं हमारे घरों में। एक ही बीमारी पूरी जनरेशन में एक व्यक्ति को लगी रहती है। तो ये सारे कर्सेस होते हैं। इन श्रापों से कैसे निकला जा सकता है? इन श्रापों से निकलने का एक ही सॉल्यूशन है गैर भाषा। जब आप गैर भाषा बोलना स्टार्ट करेंगे तो खुदावंद का रूह आपको आज़ाद करना शुरू करेगा। बोलो आमीन।
अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारे चैनल का नाम है Raman Hans Ministries और नीचे दिए गए बेल आइकन पर प्रेस करें। आप हमें Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं। हमारा फेसबुक पेज है Raman Hans Ministries. हमारा प्रेयर लाइन नंबर है zero one six zero five zero zero eight zero zero zero.